जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे होंगे और तैयारी भी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। हम लोग Cost Accounting में इस समय पढ़ रहे हैं job and contract costing. Job and contract costing एक साथ इसलिए क्योंकि इन दोनों की कॉस्टिंग का तरीका एक है। प्रैक्टिकल प्रॉब्लम का सेशन स्टार्ट हो चुका है। कंप्लीट कॉन्ट्रैक्ट और इनकम्प्लीट कॉन्ट्रैक्ट से रिलेटेड हम एक एक प्रैक्टिकल प्रॉब्लम भी कर चुके हैं सिंपल, और आज इनकम्प्लीट कॉन्ट्रैक्ट से रिलेटेड एक क्वेश्चन करेंगे हम लोग, जिसमें contract account, work in progress account और बैलेंस शीट तीनों मेंटेन करेंगे। और 15 नंबर में जब क्वेश्चन पूछा जाता है कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट से रिलेटेड तो ऐसा ही क्वेश्चन पूछा जाता है। आपको कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट भी करना होगा, वर्क इन प्रोग्रेस में बैलेंस भी दिखाना होगा और बैलेंस शीट में भी बैलेंस को ट्रांसफर करना होगा। कैसे किया जाएगा सीख लेंगे अपने इस वीडियो में। तो स्टार्ट करें इससे पहले अगर आपको पिछले वीडियोस अच्छे लगते हैं या लगे हैं तो यकीन मानिए आज का भी वीडियो अच्छा लगेगा। शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ में फटाफट। क्वेश्चन का पीडीएफ आपको मिलेगा Telegram channel Commerce with Vedshira पर और क्वेश्चन दिख रहा होगा स्क्रीन पर। इंफॉर्मेशन है, following expenses were incurred by a contractor in a contract which he started on 1st January 2003. Materials, wage, other expenses, plant at cost, cost of certified work, uncertified work, material in hand on 31st December 2003, plant at close 31st December 2003, cash received from contractee, material returned to store, prepare contract account and work in progress account. Assuming that the contract price was rupees 3 lakh, how will work in progress appear in the balance sheet of the contractor? Okay, तो चलिए बिना किसी विलंब के स्टार्ट करते हैं और देखते हैं पहले कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट, उसके बाद में वर्क इन प्रोग्रेस और बैलेंस शीट। तो डेबिट साइड में to materials 40,000, to wage 50, to other expenses 15, उसके बाद में प्लांट एट कॉस्ट 50,000। बहुत ही सिंपल होता है कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट का क्वेश्चन और पूरे 15 नंबर देके जाता है। उसके बाद में क्रेडिट साइड में इसने मटेरियल रिटर्न किया है 2000 का, by materials return to stores 2000, by work इन प्रोग्रेस क्या क्या आता है वर्क इन प्रोग्रेस में? वर्क सर्टिफाइड, क्वेश्चन के अंदर देखो cost of work certified work 1,20,000, work uncertified, uncertified work है 60,000 का, ये भी दिया हुआ है। अनसर्टिफाइड वर्क क्या होता है? Work done but not certified. उसके बाद में मटेरियल इन हैंड 11,000 है, मटेरियल इन हैंड 11,000 और प्लांट एट साइट। देखो इसमें डेप्रिसिएशन नहीं दिया क्वेश्चन के अंदर। जब कभी भी क्वेश्चन के अंदर डेप्रिसिएशन नहीं होगा तो प्लांट एट साइट कितना है ये क्वेश्चन में दिया रहेगा, 43,000 का। कितना दिया हुआ है? 43,000 का। ओके, तो यही आएगा। ये चार वैल्यूज वर्क इन प्रोग्रेस की होती हैं। चारों का टोटल कर लो, तीन एक चार, छह दो आठ एक नौ चार तेरह, एक एक दो, दो लाख चौंतीस हजार रुपए, two lakh thirty four thousand total हो गया। अब देखो कोई वैल्यू हमारी बची नहीं होगी जिसको हमने लिखा ना हो, सब हो गया है। यहां हमने टोटल कर लिया, ओके, टोटल किया तो 2,36,000 रुपया टोटल हुआ हमारा, 236। यहां 236, डिफरेंस निकाल लो तो 5 और एक 6 हासिल हो गया, कुछ नहीं, पाँच चार नौ एक दस पाँच पंद्रह, पंद्रह और पंद्रह और आठ तेईस होता है, हासिल आ गया दो, दो और दो कुछ नहीं बचेगा, तो इक्यासी हजार रुपये। टू बैलेंस सीडी कितना आया? 81,000। देखो कितना है, 81 है। बात क्लियर है, समझ में आ रहा है जी? समझ में आ रहा है। इसी बैलेंस को हमने यहां ले लिया, बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन 81,000। अब बात आती है कि कितना अमाउंट ट्रांसफर करें पीएल में। तो मैंने कहा कि वर्क सर्टिफाइड देखो, कॉन्ट्रैक्ट प्राइस है कितना, 3 लाख, इसका वन बाई हाफ कितना होता है, 1.5 लाख, और इसका 1/4 अगर कर दें तो होता है 75,000।
है ना। वन फोर्थ कितना होता है? सेवेंटी फाइव, वन हाफ कितना होता है? डेढ़ लाख। मेरा वर्क सर्टिफाइड कितना है? एक लाख बीस हजार। मेरा वर्क सर्टिफाइड कितना क्वेश्चन में दिया देखो, एक लाख बीस हजार। तो वन फोर्थ से ज्यादा है वर्क सर्टिफाइड, लेकिन वन हाफ से कम है। मेरा वर्क सर्टिफाइड वन फोर्थ से ज्यादा है लेकिन वन हाफ से कम है। और इस सिचुएशन में पीएल को कैसे कैलकुलेट करते हैं? पीएल बराबर balance into one by three into cash received upon work certified. बताया था, याद है? पहला वीडियो नहीं देखा, 57 मिनट्स का है, तो आपको कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट में बहुत सारी प्रॉब्लम रहेंगी। और अगर पहला वीडियो देख लिया है तो प्रॉब्लम्स मिनिमाइज हो जाएंगी, खत्म नहीं होंगी, मिनिमाइज हो जाएंगी। तो देख लो, 81,000 into one by three into cash received है 1 लाख और वर्क सर्टिफाइड है 1,20,000। तीन जीरो ये, तीन जीरो ये, ओके। फिर इसको देख लो, तीन दूना छः, तीन सते इक्कीस, ये हो गया। एक जीरो ये कट कर दो, एक जीरो ये कट कर दो, और इजी हो जाएगा क्या? चलो अब कैलकुलेट कर लेते हैं, नहीं तो ये घंटा भर कैलकुलेशन कौन करेगा। तो 27 इंटू टेन थाउजेंड और डिवाइडेड बाई ट्वेल्व, बाईस पाँच सौ, कितना? बाईस पाँच सौ पी एल में आएगा। तो to PL account twenty two five hundred, और जो बाकी बचेगा वो कहाँ जाएगा? डब्ल्यू आई पी में जाएगा। कितना? 81 यहाँ का टोटल करेंगे। ये यहाँ डबल लाइन क्रॉस नहीं होता है क्योंकि डबल लाइन से के बाद में वैल्यू आगे बढ़ाई ही नहीं जाती। 81 डिफरेंस निकाल लो, पाँच पाँच दस, दो एक तीन, तीन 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 और आठ तीन ग्यारह, हासिल हो गया एक, दो एक तीन, तीन पाँच तीन आठ, फिफ्टी एट फाइव हंड्रेड। एक बार देख लेता हूँ क्या कोई और वैल्यू दी हुई है, कुछ दिया हुआ क्वेश्चन में है क्या, नहीं दिया हुआ है। पीएल में बाईस पाँच सौ दिया है तो ठीक है, बाकी डिफरेंस हमारा इतना ही आएगा, पाँच पाँच दस, आठ दो दस एक ग्यारह, पाँच दो सात एक आठ, ठीक है। तो ये कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट हो गया, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लें और उम्मीद है आपको कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट समझ में आ गया होगा।
अब हम लोग देखते हैं कि कैसे बनेगा हमारा वर्क इन प्रोग्रेस और बैलेंस शीट। पोस्टिंग का रूल आपको पता होगा, जब कभी भी पोस्टिंग करने जाते हैं तो चार बातों पे ध्यान देते हैं। जर्नल एंट्री पर वो अकाउंट का नाम आया कि नहीं जो अकाउंट हम बनाने जा रहे हैं। नंबर दो, अगर आया कि नहीं तो डेबिट या क्रेडिट। नंबर तीन, अगर डेबिट आया तो क्रेडिट पोस्टिंग करेंगे, अगर क्रेडिट आया तो डेबिट पोस्टिंग करेंगे। नंबर चार और लास्ट, नाम उल्टा लिखेंगे। तो कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट के क्रेडिट साइड में देखो आप वर्क इन प्रोग्रेस दिख रहा है, बाई वर्क इन प्रोग्रेस 2,34,000 लिख दिखा। इसका मतलब उसके लिए एंट्री हुई थी work in progress account debit to contract account. तो कॉन्ट्रैक्ट बनाते समय मैंने क्रेडिट पे लिखा बाई वर्क इन प्रोग्रेस। अब हम बनाने जा रहे हैं वर्क इन प्रोग्रेस अकाउंट, तो work in progress account debit था इसलिए डेबिट साइड में पोस्टिंग करेंगे टू कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट। हम डायरेक्ट 234 लिख सकते हैं क्योंकि ओवरऑल वैल्यू मैंने एक साथ बाहर 234 लिखी थी, लेकिन अगर आप ऐसा नहीं करते हैं अकाउंट बहुत छोटा हो जाएगा दो लाइन का, तो आप इसको कैसे दिखा सकते हैं, वर्क सर्टिफाइड एक बीस, वर्क अनसर्टिफाइड साठ हजार, मटेरियल इन हैंड शायद ग्यारह हजार का था, शायद क्या ग्यारह हजार का था, देख लेता हूं, ग्यारह हजार था। और प्लांट एट साइट ये 43 था। टोटल मेरा दो लाख चौंतीस हजार रुपये था। कितना था? दो लाख चौंतीस हजार रुपये था। मैं एक साथ भी लिख सकता था टू कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट दो लाख चौंतीस हजार, क्योंकि मैं वहां से ला रहा था वैल्यू उठा करके। नहीं लिखूंगा तो ऐसे लिखूंगा। कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट के डेबिट साइड में अट्ठावन हजार पांच सौ रुपए टू वर्क इन प्रोग्रेस दिख रहा है, इसका मतलब उसके लिए एंट्री क्या हुई है, work in progress account debit, contract account debit to work in progress account, इसलिए कॉन्ट्रैक्ट के डेबिट में लिखा हुआ है। वर्क इन प्रोग्रेस में जब उसकी पोस्टिंग करेंगे तो बाई कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट 58,500, बस टोटल कर लो, बन गया हमारा वर्क इन प्रोग्रेस अकाउंट दो लाख चौंतीस हजार। यहाँ पर दो चौंतीस, बैलेंस निकाल दो, पाँच पाँच दस, आठ एक नौ, नौ पाँच चौदह, पाँच एक छः, सात छः तेरह और एक एक दो, one seventy five five hundred by balance C D. ये हमारा हो गया वर्क इन प्रोग्रेस। एक बार देख लेता हूं वर्क इन प्रोग्रेस का बैलेंस कितना है, one seventy five five hundred. Okay, अब देखो जब बैलेंस शीट में आप इसको दिखाओगे तो कैसे दिखाओगे। इस क्वेश्चन की जो बैलेंस शीट बनती है तो balance sheet as on thirty first December two thousand three, और क्या करेंगे, एसेट साइड, केवल एसेट साइड बनेगी, ठीक है। अब तो वर्टिकल फॉर्मेट में बैलेंस शीट बनती है तो पार्टिकुलर्स और amount, fixed assets, fixed assets के अंतर्गत ये आता है। ओके, तो फिक्स्ड एसेट्स में क्या लिखेंगे, work in progress account. Work in progress account में कौन सी वैल्यू, one seventy five five hundred, one seventy five five hundred, बस इतना। माइनस क्या करेंगे, कैश रिसीव्ड, एक लाख रुपया कैश इनको मिल चुका है, तो सेवेंटी फाइव फाइव हंड्रेड ये वैल्यू असेट साइड में दिखाई जाएगी बस। तो जब कभी भी इस तरीके से इन क्वेश्चंस में जहां बैलेंस शीट की ओवरऑल इंफॉर्मेशन नहीं होगी फिर भी बैलेंस शीट पूछेगा तो ये छोटी सी तीन लाइन की बैलेंस शीट बनेगी। बात क्लियर है? Contract account, work in progress account और बैलेंस शीट, इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहे तो ले लीजिए, लेना चाहे नहीं मतलब ले ही लीजिए। क्वेश्चन अपने आप करना, ना समझ में आए तो यहां से देखना। हम लोग ओवरऑल तकरीबन पंद्रह क्वेश्चन के आसपास करेंगे। मैंने पहले वीडियो में कहा था बारह क्वेश्चन के आसपास करेंगे, मुझे लगता है मैंने, मैं बारह नहीं पंद्रह क्वेश्चन करूंगा लगभग। हर एक कंडीशन, हर एक बेसिक कंडीशन पर बेस करता हुआ हम लोग प्रैक्टिकल प्रॉब्लम साथ में करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट बस इतनी, वीडियो अच्छा लगे तो फटाफट शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ में, वो भी रिकमेंडेशन के साथ में। मिलेंगे अगले वीडियो में एक और बेहतरीन प्रैक्टिकल प्रॉब्लम के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।